Hello everyone, welcome back to my channel Kids Education तो आज जो चैप्टर में आप लोगों के साथ शेर कर रही हूँ ये Enriching English का है Chapter 9 Class 5 का और इस चैप्टर का नाम है Python and the Chariot of the Sun I hope कि आप लोगों के लिए वीडियो useful होगा अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ ज्यादा से ज्यादा शेर करें तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं Have you ever done something to impress your friends? Even though you knew it might be dangerous Read this story from Greek mythology about a boy who wanted to ride the chariot of the sun to impress his friends अब यहाँ पर सबसे पहले तो आपसे एक question किया गया है कि आपने कभी ऐसा कुछ काम किया है अपने फ्रेंड को impress करने के लिए या किसी को भी impress करने के लिए जो के आपके लिए dangerous हो सकता है अब यहाँ पर हमें एक Greek mythology की एक story हम पढ़ेंगे जिसमें एक लड़का जो है अपने फ्रेंड को impress करने के लिए क्या चलाता है chariot of the sun चलाता है ठीक है अब सबसे पहली बात कि mythology क्या होती है mythology वो होती है जो कि पुरानी stories होती है किसी के culture से related होती है या किसी के belief से किसी की धारनाओं से related जो stories हम सुनते आ रहे हैं उसी को हम mythology कहते है ठीक है फाइथन वोस दा सन अफ ग्रीक सन गॉड फाइथन किसका बेटा था ग्रीक सन गॉड का बेटा था जिसका नाम था हीलियस एवरी देए हीलियस ब्राउड दा सन अप ओन हिस फेरी चारिट और फाइथन जो है वो सन गॉड का बेटा था जिसका नाम था हीलियस और हीलियस का हर दिन काम क्या था कि वो सूरज को उगाता था अपने चैरियट के थुरू अपने जो चैरियट यहां पर क्या है जो घोड़ा गारी है पीछे जो उसको चला आगे घोड़े लगे हुए हैं और पीछे जो कार्ट लगा हुआ है, that is called chariot फाइटन वोज वेरी प्रावड ओफ इस फादर, ठीक है, फाइटन को बहुत ही अच्छा लगता था, अपने सन को यह करता हुआ देखके फाइटन ने कहा, father you bring the sun up every day, I want to be just like you, फाइटन को बहुत अच्छा लगता था, उसने कहा कि पापा आप जो है, डेली सन को उपर लाते हैं, हम भी आपके साथ, हम भी आपकी तरह बनना चाहते हैं तो उसके पापा ने क्या कहा, sun, it is indeed an important task, if the sun did not come up every day, the crops would die and everyone would starve तो उसके पापा ने कहा, कि हाँ, बेटा, ये बहुत ही important काम है, अगर मैं ऐसा नहीं करूंगा, तो क्या होगा, कि जो crops है, जो खेत है, वो उगेंगे ही ने, जो अनाज है, वो नहीं उगेगा, और हर कोई जो है, क्या हो जाएगा, भूका मर जाएगा, ठीक है और हर दिन क्या होता था, कि हीलियस का जो सर्वेंट होता था, वो चार घोड़ों को, उसको उसके साथ चैरियट के साथ बांद देता था, इस होरसे वोड, आर सो वाइल एंद फियर्स, आट ओनली हीलियस कैन कंट्रोल दें, और ये घोड़े जो थे, ये किसी से भी कंट्र नहीं होते थे, बहुत ही जादा वाइल्ड थे, खतरनाक थे, ठीक है, और कोई भी हीलियस के इलावा, कोई भी इसको कंट्रोल नहीं कर पाता था, ओके, और उसके बाद जो है, हीलियस उस पे चड़ जाता था, और अपनी आस्मान की तरफ अपनी जर्णी को क्या करता था, स्टार्ट करता था, इसके बाद क्या होता था, अब वो जो है, अपने सन को जो है, अर्थ के हर हिस्से मिले जाता था, ताके जो है, हर जगा क्या मिल सके, रोशनी मिल सके, और गर्मी मिल सके, क्रॉप्स जो है, वो ग्रो हो सके, और पीपल जो है, लोग अपने डेली काम के लिए निकल सके, है ना, उसके बाद क्या होता था, कि वो हर शाम को क्या होता था, कि उसको सूरज को जो है, सबकी आँखों से, नजरों से क्या करते था, ओजल कर देता था, नजरों से हटा देता था, और उसको टाइम देता था, ताके वो अपने आपको और जादा ताकत दे सके, कौन ताकत दे सके सूरज और जाधा अपने आपको अपनी गर्मी को और जाधा बढ़ा सके मदलब कि अपने आपको फिर से रिपेर कर सके ठीक है और उसके बाद जो हीलियस घर वापस आ जाता था बहुत ही ठका हुआ लेकिन साटिस्वाइ रहता था कि हमने अपना काम कर दि फाइथन पूस्टेड बॉस्टेड अपना काहानी इस तरह की कहानी अपने दोस्तों को सुनाता था और बाकी लोगों को सुनाया करता था वन डे माइथ देस्रेड वाइए उस बl tu है देस्रेड दोस्तै स्चाइवाइड धियृ है प्रीड एट गाइड पार्ष दीड़ तो वो सब दोस्तों को अमनी कहानिया सुनाता रहता था कि जैसे मेरे पापा है एक दिन हम भी उसी तरह से रहेंगे और क्या होगा कि उसी तरह से उस चैरियट को हम चलाएंगे और बहुत ही अच्छे ड्राइवर बनेंगे जैसे कि मेरे पापा है फाइथन वांटेट तो प्रूब इस फ्रेंड दाट इस फादर ट्रस्टेड हीं फाइथन को जो है अपने दोस्तों को दिखाना था कि हम जो है ऐसा काम कर सकते हैं तो डेली वो अपने पापा से रिक्वेस्ट करता था कि वो उसको अलाव कर दे चैरियट को चलाने के लिए फादर, I beg you to trust me I promise that I can handle the horses without getting burnt और वो कहता था कि फादर हम आपसे भीग मांगते हैं आप भरोसा करिए कि हम जो है वो होर्सेस को handle कर सकते हैं और जलेंगे भी तो जब जो python था तो वो जब daily जब अपने पापा से request करता था तो उसके पापा ने क्या कहा Oh son you will not listen to me तो उसने कहा कि लड़क बेटे तुम मेरी बात नहीं सुनोंगे You can take the chariot tomorrow but remember there are dangers Steal the horses with a strong hand to not go too high or too low तो उसने बताया कि ठीक है chariot तुम ले जा सकते हो लेगिन याद रखना बहुत सारे खत्रे हैं और घोड़ों को बहुत ही ज़्यादा मजबूती से पकड़ना और ज़्यादा उंचाई पे भी ना जाना और ज़्यादा नीचे भी ना जाना ठीक है बट फाइथन वस ओवर कॉन्फिदेंट और स्टॉबन देक्स मॉर्निंग लेकिन फाइथन क्या था उसको बहुत जादा ओवर कॉन्फिदेंस था कि हम तो ये काम कर ही लेंगा और बहुत ही जादा जिद्धी भी था दूसरी सुबह वो सीधे जो है अपने चैरियट पर चरड़ गया और जैसे इसने घोडों की लगाम हाथ में पकड़ी घो데 जो है बहुत ही तेजी क्योंकिए वह बहुत ही ज़ादा मतलब फीर्स घोड़ते पहुत ही ज़ाद वाइल्द थे बहुत ही ज़ाद तेज जल्दी उसको पता चल गया कि उसने जादा जितना वो हैंडिल कर सकता है उससे जादा उसने काम ले लिया है अब उसको समझ में आ गया कि वो क्या कहने लगा कि हम जो है होर्स को कंट्रोल नहीं कर पा रहे हम तो यहां तक कि उनकी लगाम को भी धंक से नहीं पकड़ पा रहे हैं अब जो है होर्स को भी पता था कि जो चैरिटीर है जो चैरिट को चलाने वाला है वो एक्स्पीरियंस वाला नहीं है वो लोग बिलकुल इधर उधर बिलकुल खतरनाक रास्तों पर जो है वो लोग दोडने लगे अब जो है उसने क्या देखा के वो चैरिट जो है बिलकुल अर्थ के करीब आ गया तो अब वो क्या कह रहा है फाइथन के ओ नो अब जो है जो है जो है जमीन के बहुत जादा पास में चला गया हम तो अपने दोस्तों को बस दिखाना चाहते थे लेकिन हमने बहुत बड़ी गल्ती कर दी अब जो है जो है यह जो चैरिट था वो आगे चलता गया आस्मान में और एक रास्ता बनाता गया तो बहुत ही जादा जल रहा था तो एक जलता हुआ रास्ता बना आता गया जिसको हम क्या कहते हैं मिलकी वे कहते हैं ठीक है तो इसने क्या हुआ कि अब जीज जो था जीज जीज जो था king of gods था ठीक है मतलब जितने gods थे उनका राजा था तो उसने देखा कि यह आस्मान में क्या हो रहा है तो उसने एक बिजली फेकी ताके chariot को वो क्या कर सके रोक सके how harshly helios is driving the chariot is he asleep I have to wake him up और जीज ने सोचा कि क्या हुआ helios क्या हो गया वो सो गया है क्या यह chariot किस तरह से वो चला रहा है हमको उसको जगाना पड़ेगा but the chariot tilted and phython fell out and flung into the river poe लेकिन क्या हुआ कि चारियर जो है तेड़ा हो गया और फाइथन जो था उसमें से गिर गया और किस में गिरा river poe में गिर गया these now had to complete hideous tax he called his winged horses pigasus together they caught up with the sweating horses go pigasus let us bring the sun home अब जो है जीज ने क्या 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 मतलब यह जो tax था जो sun को हर जगा पहुंचाने का और उसको evening में कहीं पर छोड़ देने का तो वो काम complete करना था तो जीज ने किसको बताया अपने horse को बताया जिसके पर थे जिसका नाम था क्या पेगासस ठीक है और उसने सारे घोड़ों को एक साथ किया और जीज ने कहा के चलो पेगासस अब जो है sun को उसके घर पे छोड़ देते हैं जीज was ranking in a temper then he found that it was a young python who had been driving the chariot he immediately started searching for him अब जीज को क्या पता हूँ जीज बहुत साथा गुसा हो गया तब उसको पता चला के जो python था वो chariot को चला रहा था और वो जल्दी से उसको खोजने लगा ढूंडने लगा हर्मस my son go and find poor python search for him around the river poor और उसने हर्मस को कहा हर्मस जो है उसको कहा कि जाओ python को ढूंडो और उसको river poor के around में ढूंडना ठीक but हर्मस could not find him no one saw him ever again perhaps he had survived but was hiding a shame perhaps he had died लेकिन हर्मस ने भी उसको ढूंडा लेकिन किसी ने उसको फिर कभी python को देखा नहीं और हो सकता है वो बच गया हो और शर्मिंदगी के वज़े से छुप गया हो या फिर हो सकता है वो डेट कर गया हो python sister were heart broken by his death और python की जो बहने थी वो बहुत ही जादा क्या थी उदास हो रही थी उसके मरने के वज़े से they stood by the river poor and wept और वो लोग जो है river poor के किनारे खड़े हो के रोय जा रही थी these change them into popular trees और taking pity these change them into popular sea there they stand and protect their brother to this day और aziz जो था जो king of god था उसने इन तीनों बहनों को क्या बना दिया popular tree बना दिया वो उसी नदी के किनारे अब भी खड़ी है और अपने भाई का इंतजार कर रही है उसको protect कर रही है ठीक है झाल